ज्ञानवापी मामले में कल तस्वीरें तमाम सामने आ गई हैं, वीडियो सामने आ गए, उनको लेकर चर्चा है। लीगली जो हिंदू पक्ष है आज कह रहा है कि कोर्ट में जो उनको डेटा दिया गया था उसको जमा करेगा। हमारे संग जो मुख्य चेहरा इस पूरे मामले में वकील हिंदू पक्ष के वो मौजूद हैं। सर बताइए क्या होगा आज, अब नया डेवलपमेंट इस मामले में क्या होगा?
देखिए, हमें तो कल साढ़े छः बजे ये सर्टिफाइड कॉपीज वीडियो फुटेजेस की मिली थी और सात ही बजे हमने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बता दिया था कि इसको हम वापस कोर्ट को देने जा रहे हैं और वो सील कवर में हमारे जो लोकल एडवोकेट्स हैं सुधीर जी और सुभाष जी उनके पास रखा हुआ है, वो आज इसको वापस कर देंगे। चारों वादीगण जो हैं वो मौजूद थे, जो लोकल एडवोकेट्स हैं वो मौजूद हैं। तो स्पष्ट है, ये जाहिर है कि सर्टिफाइड कॉपी खोलने से पहले भी ये चीज़ें पब्लिक डोमेन में, तो हम तो इसको रिटर्न कर देंगे। पर मैं ये कहना चाहता हूँ कि इन सारी चीज़ों से, इन सारी बातों से कोर्ट के मेरिट्स, हमारे केस के मेरिट्स पे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। हमारा केस मेरिट से बहुत स्ट्रांग है। हमने कोर्ट के पटल पे इस समय की जो मौजूदा वस्तु स्थिति है वो रखी है। हमने कोर्ट को ये बताने की कोशिश की है कि एक हिंदू मंदिर को डिमोलिश करके, कन्वर्ट करके एक मस्जिद का रूप देने की कोशिश की गई है। और जो बात मैं डे वन से कह रहा था कि वहाँ पे शिवलिंग है, वहाँ पे स्वास्तिक के चिन्ह है, वहाँ त्रिशूल है, वहाँ हिंदू देवी देवताओं के चिन्ह है, वहाँ आले हैं, वहाँ पे सारी देवी देवताओं की मूर्तियाँ कटी अवस्था में रखी हुई हैं, तो वो बातें सब सामने आ रही हैं। और एडवोकेट कमीशन की जो रिपोर्ट है वो भी सार्वजनिक है और अब तो ये वीडियो भी सार्वजनिक हो गया है।
अच्छा मुझे बताइए सर कि हम ये चर्चा कर रहे थे कि वो विजुअल्स मिले तो जो पक्षकार हैं उनको दिखा के वेरीफाई कराया जाए, अब जरूरत नहीं कि वेरीफाई कराने की, आप लोग उसे वापस करने की बात कर रहे हैं।
नहीं, अभी तो हम कोर्ट के सामने हमें अपना स्टैंड क्लियर करना बहुत ज़रूरी है कि ये जो फुटेजेस हैं ये आज की डेट तक हमारे वादीगण ने खोली तक नहीं है, वो सील कवर में रखी हुई है और उसके बाद जब कोर्ट आगे परमिट करेगा तो उसको हम एग्जामिन करेंगे।
एग्जामिन करेंगे। अच्छा मुझे ये बताइए कि अब इस मामले में जैसे कि इंतजामिया कमेटी कह रहा था वादी प्रतिवादी के बाहर ना दिया जाए, बार बार ये मांग कर रहा था, यही कारण था क्या ये जो विजुअल्स निकल के आए हैं, जो सबूत हैं?
तो देखिए, कोर्ट ने भी वही किया है, जितने इस केस में प्लेंटिफ्स हैं उन्हीं को दिया गया है और वादी प्रतिवादियों को ही दिया गया है और ऑन अंडरटेकिंग दिया गया है। अंडरटेकिंग क्या थी कि आप किसी और को नहीं देंगे। तो जैसे ही हमें मिला है उसके पहले ही ये वीडियो लीक हो गया पब्लिक डोमेन।
मैं उसी से जुड़ा सवाल कर रहा हूँ सर कि जो दिख रहा है तस्वीरों में, विजुअल में प्रतीक चिन्ह दिख रहे हैं, क्या ये प्रतीक चिन्ह बता रहे हैं यही बात कि क्यों वो नहीं चाहते थे कि बाहर आए जो पक्ष मांग?
नहीं, बिल्कुल आप बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। उनका यही डर था कि लोगों के सामने सच्चाई ना आए और यही मैं चाहता था कि, और पर मैं ये नहीं कहना चाहता हूँ, मेरे बात का ये मतलब नहीं है कि लोगों के सामने सच्चाई आए पर इन वायलेशन ऑफ लॉ। अगर किसी ने कोई वायलेशन किया है तो उसके खिलाफ जो भी इन्वेस्टिगेशन होना है वो होना चाहिए, उसमें हमारा कोई आ, आ, उसमें कोई हमारा हस्तक्षेप नहीं है। पर साथ ही साथ लोगों के सामने सच्चाई आनी चाहिए थी। हर आदमी का जानने का अधिकार है, फ्रीडम ऑफ स्पीच और एक्सप्रेशन एसेंशियल पार्ट है, पर साथ ही साथ जो वादीगण है उनका इंटरेस्ट भी प्रोटेक्ट करना हमारी ड्यूटी है।
और क्या इस मामले में कोई लीगल एफआईआर या फिर कुछ और भी आप लोग प्लान कर रहे हैं? क्योंकि अभी तो अभी सर हैंडओवर सिर्फ हिंदू पक्ष ने लिया, इंतजामिया कमेटी ने नहीं लिया, किसी और प्रतिवादी ने नहीं लिया।
जी।
क्या हिंदू पक्ष इस मामले में कोई एफआईआर या कोई और लीगल एक्शन भी लेगा?
नहीं, देखिए, अभी तो हमने ऐसी कोई प्लानिंग नहीं की है। जो हमारे पास फुटेजेस आए थे, बहुत सिंपल सी बात है, वो सील कवर में आए थे, उसको हम वापस रिटर्न कर देंगे। अब ये कोर्ट का विशेषाधिकार है, अगर किसी ने कोई गलती की है तो कोर्ट उसके खिलाफ एक्शन ले।
ठीक है, तो देखिए विष्णु जैन तमाम बातें बता रहे हैं कि क्या इस पूरे मामले में आगे डेवलपमेंट होगा। कैमरा पर्सन फैजल के संग अजय दुबे, एबीपी न्यूज़, बनारस।